नमस्कार दोस्तों, झारखंड मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। झारखंड में मौसम का मिजाज बदलने के साथ बरसात की गतिविधियां, आंधी, बारिश और मौसम में बदलाव होने के आसार जताए जा रहे हैं। साथ में कई जगहों पर हलचल देखने को मिलेगी। तो अगर आप भी जो है ना झारखंड के लोहरदगा, लातेहार, कोडरमा, खूंटी, जामताड़ा, हजारीबाग, गुमला, गोड्डा, गिरिडीह, गढ़वा, पूर्वी सिंहभूम, दुमका, धनबाद, देवघर, बोकारो, चतरा, सिमडेगा, खरसावां, सरायकेला, साहिबगंज, रांची, रामगढ़, पलामू, पाकुड़ समेत झारखंड में रहते हैं तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप झारखंड के किस जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मौसम विभाग की माने तो झारखंड के कई जिलों में तत्कालिक अलर्ट जारी किया गया। अगले कुछ घंटों में यहां पर वज्रपात के साथ आंधी चलने और बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट जारी किया गया। तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेगी और यहाँ पर इसका प्रभाव सबसे ज्यादा बोकारो, चतरा और इसी के साथ धनबाद, दुमका, गढ़वा, गिरिडीह, जामताड़ा, पलामू जिले में अधिक से अधिक देखने को मिलेगा। साथ में मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी है तो कई जगहों पर मौसम ठंडा सोना नापा जा रहा है। मौसम में बदलाव को देखते हुए मौसम विभाग ने राज्य के कई जिलों में अलर्ट भी जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ घंटों में यहाँ पर झारखंड के कई जगहों पर आंधी और बारिश के साथ बिजली गिर सकती है। साथ में मौसम में ठंडक के साथ मौसम मिला जुला रहेगा और अगले कुछ घंटों में झारखंड के कई हिस्सों में दोस्तों बिजली चमकने को लेकर अलर्ट है। सबसे ज्यादा असर बोकारो, चतरा समेत है और यहाँ पर दोस्तों विभिन्न हिस्सों में कल रात से मौसम में बदलाव आया है। मौसम विभाग की मान तो आंधी के साथ बारिश की संभावना काफी अधिक है। बताया जा रहा है कि झारखंड के विभिन्न हिस्सों में तीन दिनों तक आंधी और बरसात होगी। यहाँ पर ग्यारह अप्रैल तक दोस्तों मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी और कई जगहों पर मौसम शुष्क रहेगा और दस और बारह अप्रैल को भी फिर से हल्की बरसात भी देखने को मिल सकती है। इसका असर राज्य भर के कई जिलों में तापमान तकरीबन चालीस डिग्री के आसपास पहुंच चुका है। ऐसे में मौसम का मिजाज बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी और परिवर्तन होने के साथ बदलाव होगा। मौसम विभाग की मान तो यहाँ पर झारखंड में जो ना सबसे ज्यादा जमशेदपुर का तापमान चढ़ा हुआ है। यहाँ पर तापमान इकतालीस पॉइंट एक के करीब मापा गया है, जबकि दोस्तों राजधानी रांची के समेत अधिकतम तापमान छत्तीस पॉइंट चार के करीब भी रिकॉर्ड किया जा रहा है। मौसम विभाग की मान तो यहाँ पर नौ से ग्यारह अप्रैल तक बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी। चतरा में सैंतीस पॉइंट तीन, देवघर में चालीस, गढ़वा में उनचालीस पॉइंट एक, गिरिडीह में अड़तीस पॉइंट पांच, गोड्डा में इकतालीस पॉइंट आठ और गुमला में अड़तीस पॉइंट एक, हजारीबाग में छत्तीस पॉइंट एक के करीब तापमान माना जा रहा है। साथ में मौसम विभाग की मान तो अनेक इलाकों पर बदलाव के साथ झारखंड में अगले तीन दिनों तक काफी हलचल देखने को मिलेगी और मौसम विभाग की मान तो रविवार से ही इसकी जो है यहाँ पर दोस्तों जो है असर देखने को मिल गया है। मौसम में बदलाव के कारण दोस्तों हवाओं के रुख में परिवर्तन होना है और राज्य में बंगाल की खाड़ी से होकर दक्षिण पूर्व हवाएं आ रही है, जबकि ऊपरी वातावरण में जो है ना पश्चिमी हवाओं का रुख बना हुआ है। इससे अगले चौबीस घंटों के दौरान मौसम में बदलाव होगा। पिछले चौबीस घंटों में रांची का अधिकतम तापमान दो डिग्री से ज्यादा वृद्धि हुई है। यहाँ पर अधिकतम तापमान अड़तीस पॉइंट पांच डिग्री रहा। यहाँ पर सामान्य से करीब चार डिग्री अधिक है। इस सीजन में सबसे अधिक तापमान राज्य के विभिन्न हिस्सों में रिकॉर्ड किया गया और मौसम विभाग की माने तो मिला जुला मौसम भी कई जगहों पर रिकॉर्ड किया जा रहा है। मौसम विभाग ने झारखंड में तीन दिनों तक बरसात की भविष्यवाणी के साथ तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने के साथ तापमान की बात की जाए तो पांच डिग्री तक तापमान में गिरावट आ सकती है।
यानी दोस्तों पांच डिग्री तक तापमान में गिरावट आती है ना तो लोगों को एकदम से ही गर्मी से राहत मिलती नजर आएगी। बीते 24 घंटों में मौसम शुष्क और ड्राई रहा और गिरिडीह, देवघर, गोड्डा, जामताड़ा, धनबाद, गोड्डा, पाकुड़ और साहिबगंज में हल्की से मध्यम दर्जे की बरसात हो सकती है। पूरे राज्य में वज्रपात को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया, जिससे लोगों को खास सचेत रहने की जरूरत है। साथ में हीट वेव की बात किया तो देवघर, जामताड़ा, बोकारो, धनबाद, सरायकेला, खरसावां, पश्चिमी व पूर्वी सिंहभूम, पाकुड़, साहिबगंज और गोड्डा में अलर्ट जारी किया गया है। मौसम वैज्ञानिकों ने बताया कि इन जिलों में खासकर लोगों को हीट वेव से काफी सचेत रहने की जरूरत भी बताई। कोशिश करें कि यहाँ पर ग्यारह से दो बजे के बीच में दफ्तर से बाहर ना निकले, क्योंकि दोस्तों भारी भयंकर गर्मी पड़ रही है। खास करके सिर को ढक कर रखे। मौसम विभाग की मानो तो देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज में अधिकतम पैंतीस व न्यूनतम चौबीस के आसपास रह सकता है और कोडरमा, चतरा, गढ़वा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू में पैंतीस डिग्री और न्यूनतम तेईस डिग्री रह सकता है। बोकारो, रामगढ़, हजारीबाग, रांची, खूंटी और गुमला में दोस्तों तापमान जो है ना यहाँ पर बताया जा रहा है कि चौंतीसवें न्यूनतम तापमान यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूरे के पूरे चौबीस डिग्री रह सकता है। पूर्वी व पश्चिमी सिंहभूम और साथ में अधिकतम तापमान चालीस के आसपास और न्यूनतम तेईस के आसपास रहने के आसार भी जताए जा रहे हैं। तो कई जगहों पर कल रात से हलचल अधिक से अधिक देखने को मिली। तापमान में भी दोस्तों अभी कमी देखने को मिलेगी, मौसम मिला जुला रहने के साथ यहाँ पर दोस्तों जो है ना बिजली भी चमक सकती है, इसलिए यहाँ पर सुरक्षित स्थानों पर शरण ले अगर आपके यहाँ पर भारी बिजली चमकने की घटना देखने को मिलती है। बोकारो, चतरा, देवघर समेत कई हिस्सों में कल रात से काफी हलचल अधिक से अधिक हुई है। आज भी बरसात होने के आसार है और अगले चौबीस घंटों के दौरान भी बरसात की गतिविधियों के काफी चांस जताए जा रहे हैं। अब एक एक जिले की बात करें तो लोहरदगा में बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस रात के समय, तो दिन के समय जो है ना मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी है। तेज हवाओं के साथ परिवर्तन, मौसम ठंडा सोना और मौसम मिला जुला रहने के साथ यहाँ पर लोहरदगा में दो दिन बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है। लातेहार की बात करें तो तेईस, चौबीस, पच्चीस रात के समय दिन में तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। कोडरमा की बात करें तो कोडरमा में बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। रात के समय चौबीस पच्चीस तो दिन के समय तीस इकतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है। खूंटी में तेईस चौबीस रात के समय दिन में चालीस के नीचे तापमान रहेगा और यहाँ पर दोस्तों अट्ठाईस और जो है बत्तीस तैंतीस तक तापमान आ चुका है और बाकी जिलों के मुकाबले यहाँ पर थोड़ी गर्मी कम महसूस हो रही है। यहाँ पर जामताड़ा की बात किया तो दोस्तों छब्बीस सत्ताईस रात के समय, तो दिन के समय जो है ना छत्तीस सैंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, गर्मी के तीखे तेवर और बादलों के वजह के साथ मौसम में परिवर्तन, मौसम मिला जुला उतार चढ़ाव भी देखने को मिल रहा है। हजारीबाग में तेईस चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में तीस इकतीस बादल छाए रहेंगे, बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है। मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और परिवर्तन होने के आसार है। गुमला में बाईस तेईस चौबीस रात के समय दिन में चालीस के नीचे तापमान है, बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और परिवर्तन रहने के आसार है। यहाँ पर गोड्डा की बात करें तो छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में छत्तीस सैंतीस बादलों के वजह के साथ मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और परिवर्तन होते हुए नजर आएगा। गिरिडीह में पच्चीस छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। मौसम में ठंडक और मौसम अधिक से अधिक जगहों पर गर्मी के तीखे तेवर के साथ बादलों के वजह के साथ परिवर्तन है, मौसम मिला जुला भी है और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ बदलाव भी होगा। गढ़वा में दोस्तों चौबीस पच्चीस रात के समय दिन में बत्तीस तैंतीस आज बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक रहेगा, मौसम मिला जुला रहेगा और परिवर्तन भी हो सकता है। तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव अधिक से अधिक रहने के आसार भी जताए जा रहे हैं।
यहाँ पर पूर्वी सिंहभूम में 24-25 रात के समय दिन में 35-36 बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है। मौसम में ठंडक रहेगा, मौसम मिला जुला रहेगा और परिवर्तन देखने को मिल सकता है और बादलों के आवाजाही के साथ कई हिस्सों में उतार चढ़ाव जारी रहेगा। दुमका की बात करें तो सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय दिन में तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और परिवर्तन देखने को मिलेगा। यहाँ पर धनबाद में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय दिन में पैंतीस, छत्तीस बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में परिवर्तन, उतार चढ़ाव जारी है और यहाँ पर देख सकते हैं तेज हवाएं चल रही है। छब्बीस सत्ताईस के करीब तापमान रहने के साथ दिन के समय पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी है। देवघर की बात करें तो यहाँ पर छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय दिन में तैंतीस, चौंतीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, मौसम ठंडा सोना, मौसम मिला जुला और बदलाव देखने को मिल रहा है। बोकारो की बात करें तो दोस्तों तेज हवाएं चल रही है, मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला है और यहाँ पर छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय तो दिन के समय बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है, मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और परिवर्तन होने के साथ और भी ज्यादा हलचल देखने को मिलेगी। चतरा की बात करें तो तेईस चौबीस रात के समय दिन में तीस इकतीस बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट, मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और उतार चढ़ाव जारी रहेगा। यहाँ पर सिमडेगा में तेईस चौबीस रात के समय तो दिन के समय तैंतीस चौंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट है, मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और परिवर्तन जारी रहने के साथ आप सब देख सकते हैं दोस्तों गुरुवार तक काफी अधिक बादल छाए रहने के आसार थे। खरसावां की बात करें तो चौबीस पच्चीस रात के समय दिन के समय छत्तीस के आसपास तापमान है, लेकिन अगले चौबीस घंटों के दौरान तापमान गिर जाएगा और बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम मिला जुला और मौसम मिला जुला देखने को मिलेगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों पूरे के पूरे सरायकेला में जो है ना पच्चीस छब्बीस सत्ताईस रात के समय तो दिन के समय जो है ना छब्बीस सत्ताईस के करीब तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और मौसम ठंडा सोना रहने के साथ परिवर्तन होगा। साहिबगंज की बात करें तो चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस रात के समय तो दिन के समय छत्तीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। कई जगहों पर दोस्तों गर्मी से थोड़ी राहत मिल रही है तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव भी नापा जा रहा है और बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में परिवर्तन होने के आसार अधिक से अधिक है। राजधानी रांची की बात करें तो तेईस चौबीस रात के समय दिन में तीस के आसपास तापमान है, बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और परिवर्तन होते हुए नजर आएगा तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ बदलाव देखने को मिलेगा। रामगढ़ की बात करें तो पच्चीस छब्बीस रात के समय दिन में तैंतीस चौंतीस बरसात होगी, बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट, मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला रहेगा, उतार चढ़ाव भी जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। यहाँ पर पलामू की बात करें तो पलामू में रात के समय तेईस चौबीस, दिन के समय बत्तीस तैंतीस के करीब तापमान रहेगा। आज रात तक बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में बदलाव हो सकता है, मौसम मिला जुला भी रह सकता है और ज्यादातर इलाकों पर हलचल अधिक से अधिक होने के साथ उतार चढ़ाव भी कई जगहों पर परिवर्तन के साथ रिकॉर्ड किया जाएगा। पाकुड़ की बात करें तो सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय दिन में अड़तीस और चौंतीस के आसपास तापमान रहेगा। अगले चौबीस घंटों के दौरान मौसम में दोस्तों परिवर्तन होगा और बादलों की वजह के साथ तापमान में गिरावट आ सकती है, मौसम ठंडा सोना भी रह सकता है और मौसम में बदलाव होने के साथ अधिक से अधिक परिवर्तन देखने को मिलेगा। आप कहां पर रहते हैं झारखंड के, कमेंट करके जरूर बताना।